चलिए में recording में डाल तो हम simple equations के question आज हम revise कर रहे हैं तो पहला equation था 2b upon 3 minus 5 is equal to 3 तो पहला काम हमारा क्या होता है बच्चों पहला काम हमारा ये होता है कि जो variable वाला term है उसको कुछ नहीं करेंगे अगर कोई constant उसके अलावा है तो पहले उस constant को हटाएंगे एक number है minus 5 right hand side में ले गए तो वो plus का 5 हो गया तो 2b upon 3 is equal to 3 plus 5 तो 2b upon 3 हो गया 8 अब आप देखिए 3 denominator में है तो right hand side में ले जाओंगा तो numerator में चला जाएगा 2 numerator में है तो denominator में है तो division में चला जाएगा ठीक हो गया और 2 से हो गया 2 4 जा 8 तो है यहाँ पर 4 ते जा 2 है तो आपका अचर आ गया b is equal to 12 एक और question हम देख लेते हैं एक और equation हम देख लेते हैं 2 into x plus 4 2 into x plus 4 is equal to 12 तो आप क्या करिए आप 2 को इस bracket के अंदर दोनों terms में multiply करेंगे आप ठीक है 2 into x हो गया 2x और 2 into 4 हो गया plus 8 is equal to 12 अब आप इसको वही तरीका है variable वाले term को ढहने देंगे एक student है जोती भट उनको समझ नहीं आ रहे थी exercise इसलिए questions में ले रहा है 2x is equal to 12 minus 8 हो गया 4 x is equal to 4 divided by 2 तो आपको मिल गया x is equal to 2 will be your okay चलिए एक equation में लिख रहा हूं 16 is equal to 4 plus 3 into t plus 2 सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे पहले हम क्या करेंगे मैटा अरे सिधा सिधा बोलो कि आप आप क्या करदो interchange करदो sides को completely side को interchange करदो आगे पीछे क्या बोल रहा है हो simply आप interchange करदो एक दिस्टे से बदल दो left hand side को right hand side में लगदो right hand side को left hand side में लगदो interchange करदो आप तो 4 plus 3 into t plus 2 पूरा का पूरा आपने interchange करना होगा पूरी side ठीक है तो अब आप इसको आगे को solve कर लेंगे तो 4 plus 3 को अंदर multiply करिए इस t plus 2 इस expression में multiply करिए तो 3t अब plus 3 into plus 2 होगया plus का 6 तो आप क्या बन गया है यहां पर आप बताईए मुझे अब क्या हो जाएगा left hand side में क्या solve करके क्या हो जाएगा ठीक है तो यह हो गया 3t प्लस अब देखिए 4 plus 6 हो गया 10 3t plus 10 is equal to 16 अगला step बताईए बताईए वाग 3t is equal to हो जाएगा कितना 3t is equal to 10 minus 10 16 minus 10 तो यहां से 3t is equal to 6 तो t is equal to आजाएगा 6 divided by 3 that is t की value आगई आपके पास 2 ठीक है ना यह स्टुदेंस बार बार क्लास में मैं admit कर रहा हूं बार बार क्लास की हो जा रही है आपनों की अच्छा फिर आगया एक और कोशन ले लेते हैं इसी तरह से इसी तरह का कोई एक कोशन हम ले लेते हैं sorry क्या हो गया 4th एक कोशन ले लेते हैं 4 plus 5 into p minus 1 है that is equal to 34 ठीक है that is equal to 34 तो आप इसको solve करें तो पहला काम हम bracket को open करेंगे ब्रेकेट के बाहर जो भी number है वो bracket के दोनों members में multiply हो जाएगा plus 5p minus 5 is equal to 34 तो simplify करके left hand side में क्या हो रहा है बताएए तो जरा मुझे 5p ऐसा ही रहा और minus का 1 आजाएगा value ठीक हो गया तो यहां से आगया 5p is equal to अब आप variable को 7 times cancel हो गया तो p is equal to 7 अगया आप कारण साथ ओके अच्छा आब हम कुछ word of problems को देखते हैं बेटा कुछ word of problems को हम देख लेते हैं ठीक है एक question अगर आपको याद हो अभी पर्सों ही तो किया है 4.4 एक isosless triangle होता है isosless triangle में दो sides ऐसा triangle जिसमें कोई 2 sides equal हो तो दोनों equal sides के opposite equal angles भी आपस में equal होते हैं ठीक है एक isosless triangle में क्या दिया है vertex angle जो है is twice of either of base angle ठीक है दो base angle इसके equal होते हैं और जो vertex angle है जो चोटी का है जो shear से है यह जो angle है इसको हम कहेंगे vertex angle vertex angle दिया है कि base angle का दुगना है ठीक है अच्छा ठीक है ऐसा दिया है और आप क्या use करेंगे यूज एंगल सम प्रोपर्टी of triangle एंगल सम प्रोपर्टी क्या होती है triangle की कौन योग यूग गुन एंगल सम प्रोपर्टी ऑफ ट्राइंगल क्या होती है पूरा sentence बोलो 180 degree क्या होता है 180 degree तो straight angle होता है 180 degree कह रहे हो 180 degree पूरे अभी भी गलत बोल लो पूरे sentence बारा से बोलो the sum of all angles सारे एंगल का सम ट्राइंगल का सम नहीं sum of angles of triangle is 180 degree ठीक है यह है तो इसका यूज करते हुए आप एक equation मनाई है इसमें equation मनानी है ठीक है तो माल लेते हैं कि जो दोनों base angle है x हैं दोनों suppose let base angles are x each तो दोनों ही माल लेजे x हैं तो अब आप क्या कहेंगे by angle sum property ASP shortcut लेज़िया by angle sum property sum of angles of triangle is what चब़ों इसको नाना विदिया ABC triangle तो angle A, angle B और angle C इन तीनों का सम नहीं आपने के लिए आप इसमें value suit कर लिए vertex angle क्या है देखिए vertex angle क्या है दुगना है base angle का तो base angle x E, 2x है तो vertex angle क्या जाएगा 2x isches इसमें गिया क्या आपकी, vertex angle जेर twice or base angle तो अगर base angle x है तो फुसका twice मत्दब 2x, तो इसको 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 जाए थित्या क्या आपकी एक्षियम को सॉट रेखित क्या हम एक्षियम 2x plus x plus x कितना हुग या स्रेबलेग्टिक 2x plus x plus x कितना हुग या तो एक्षी यहां पर से कैमें रही है फोर क्या हो जाएगा डिविजन में चला जाएगा राइंसाइट में तो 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 वर्टेक्स अंगर क्या होगा वर्टेक्स अंगर क्या होगा तो तो इसका मतलब क्या है कि जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन में जो टांगल है यह नाटेक्स अंगर अगर आपने धिहान दिया हो आपके जोमेट्री बॉक्स में एक होता है क्या होता है सेट स्कुर्ड पता है आपने को सेट स्कुर्ड इसे कहते हैं अब एक बड़ा इंडर्स सा क्वेश्चन करते हैं क्वेश्चन ऐसा है कि राम इस ट्वेश्च यह यंगर राम अपने पिता से 26 साल चोटा है ठीक है फिर कहा कि उसके पिता जी इस फादर इस 25 यह यंगर देन इस ग्रेंट फादर इस मतब देन राम के ग्रेंट फादर से उसके फादर की एज जीनी है 25 यह कम है 35 यह अच्छा फिर दिखा है तस सम ओफ दियर एज़िस सम ओफ दियर एज़िस सम ओफ दियर एज़िस समझे के दियर एज़िस सम ओगा 107 यहाँज़िस सम ओड्याँविस समझे के दियर एज़िस समझे एज़िस आप रांगी एज तो निए उए तु राम मोस्ति योगी बताना या तो है हमोच सब्सक्राइब वटोर से चरने हों के इंदील ओंद्धिवक्त आपके शट करोड़े हैं कि इंदीम के एज का संदौ Order ठीक है इन तीनों की एज का सम जो है वो दिया हुआ है 122 एर्स ठीक है इन तीनों की एज का सम 122 एर्स है आपको राम की एज फान करनी है माल दिते हैं राम की एज एकस एज है लेट राम एज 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 एकस एज मालिजे राम की एज का हुई एकस एज तो उसकी फादर की एज आप बता सकते हैं मुझे वयटा 26 x का मतलब होता है 26 गुना 26 x हो गया ऐसका मतलब 26 x का मतलब है 26 तालिंग जैस नहीं कि उसकी एक 26 गुना कॉश्चन में क्या किया है राम अपने पिता से 27 छोटा है राम अपने पिता से 27 और एक्स बस सारे उप्षिन पोड़ा आप इसे अब आप ध्यान से दिखिए राम अपने पिता से 26 चोटा है तो इसके पिता जी उसे 26 बड़े हैं राइट यह तो मतलब हुआ यह तो इसलिए आप दाएए अगर आंगी एक से तो उसके पिताजी एक टिक नी हो जाएगी उससे 20 साल जाता है ना एक्स बस 26 से राइगी है ना अब आप जी बोल रहे हैं 26 अपने एक्स पता नी क्या क्या बोले ज़ल चल जा रहे हैं यह तीनों ही ए मुझे गलत बता रहे हुआ मुझे राम अपने पिता से 26 साल चोटा है तो इसको पिता राम से 26 साल बड़े होगा है यह जो भी राम की एज होगी उससे उसमें आप 26 चैट करेंगी तो उसके फादर की एज मिल जाएगी ठीक है अब क्या दिया है इस ग्रेंट फादर से इसमें कितना एंगर होगे उसके राम से 25 उसके फादर उसके राम से 25 साल चोटे हैं तो इसके राम से पच्छी साल बड़े होगे उसके वाप फादर से तो फादर की एज क्या लिखिए है उन्हें एक्स प्लस वंटीश्स उसमें आप एट करती हो दियो पादर की एज क्यों 25 तो आपके आँच करना आ गया है एक्स प्लस करना आ गया है एक्स प्लस 51 एक्स फिफ्टीवन एक्स फिफ्टीवन एँग्गे तीनों की एस का सम निका दिएए 3-0 की h का sum निकादिए ठीक है 3-0 की h का sum निकादिए 3-0 की h का sum x plus x plus 26 x plus 51 ठीक हो गिया clear है कि अबी को yes यह हैं यह हमने एड़ लगा है यह आगया 3x प्लस 77 ठीक है तो अब आप देखिए यहां पर अच्छा मैं यह नहीं नहीं हुदी हुदी इसका संग इतना है 122 है यहां है कोशन में है ना तो यह आगया x प्लस x प्लस x यह हो गया 3x 2651 हो गया 77 इस इकोल टू 122 ठीक हो क्या है हमने क्या किया च्छender क्यों से लिखिए के तरी स्विश्ट आप का क्योशन है राम 26 यह यंगर देशां पादर राम अपने पिता से 21 साल शोटा है यहां कि उसके पिता राम से 21 साल बढ़े हैं अगर राम की यह मैंना आगा फिर लिखा है कि कि यह हुँ झाटा है थ psychiat बैघे अफ्र फ़्छ पे लिए है कि इस पारे लिएर्ट कि बीघिया और उनकी तो थेकल कर दिया तो X शाखो गर गया तो आपके नाशी सिंप्लिफाय करें 77 राइएं साइड में चला जाएगा तो माइनस का 77 हो जाएगा तो यह आया कितना 12-75 इल्हाँ से मिनस फॉर इल्हाँ माइनस फॉर इल्हाँ से फॉर्टी फॉर्टी फ्युट आ गया 45 अपों 3 तो यह क्या है राम की है राम से है अगर मैं तो उसके फादर की है इंकाल सकते हैं बड़े आसानी से अगर आप उसके फादर की है इंकालना चाहरे हैं अगर अपना अंसर चेक हम कैसे करें हम की इंकाल सकते हैं देख लेते हैं 15, 41 उसके फादर की एज और उसके द्रेंट फादर की इंकालना चाहरे है तो इसलिए हमारा आंसर क्या है सही है ठीक हो गया क्लियरक ची इतार कमारों कर दो है अच्छा, अब बात करें एकौर प्रशन देते हैं अब हम लेते हैं इक और पॉश्ण, पॉश्ण नुम्र शिक्स तर पॉश्ण, ठीक है, अब करें कि राम थिंग सॉफर नमबर, राम एक नमबर के बारे में, शुचता है, ठीक है, अब क्या करती है, अब जो रहीम है सुचता थिक्टा क्यों से को है, तुम मुझे नमबर नो बताँ जो सोचा है, ठीक है, जो भी नमबर के वाहाें सोचा है, ठीक है, उसमें चारा करके 5 जोड़ा, पुला रहीम ने क्या कहा कि देट एड़ फाइव तू फोर टाइमस तर नंबर विछी थिंग्स वो केता है कि रहीम ने आपसे कहा कि एक नंबर सुचो तूं वो नंबर मुझे बताओ मत और कहा कि उस संख्या में चार्गा गुना करों मुझे मत बताओ उसने क्या कहा रहीम आजड़ दो फाइनल आंसर तो यह सब करने के वाद चार्गा गुना करके पांच जूड़ने पर क्या आए उस पांसर वो पूचा तो राम ने कहा राम सेड़ डेट देट देजर्ट केम सिस्टीफाइफ देजर्ट इस सिस्टीफाइफ कोषिन आपको यह है वर्ट डिट्ट वर्ट नंबर लीज राम थिंग और थौट वर्ट नंबर डिल राम थौट आफ यह बताओ अश्य पर देजर्ट पूचा अ थिकल न रहीम यह राम के नंबर पर उस नंबर पर चार्ट बंट बस दो ने मत्टिफाइफक दिया ।िप आया उसने उससे कुछा answer के आया तो यकानाd फिर आया राम ने उसको नूपister रखार की उसने नोब 15 सोचत था था फिप्टीन सोच create कि तुन ने पंझत आया से कि तुन्हें पंढ़ा तुन My जो यकर में आया उसके लिए उसने क्या dataéri mejor was letter number U निवर राम धौट राम ने जो नमबर सोचा उसने उसको क्या समझ दिया II से एक्स में चांदा खुना किया और पांच जओ दिया और व похिस्टिविश्ट हूं के इक्वडियोदी में चांब कर दिया उस तो एक्षिल इकोड़ तो 50 तो चाहता हुशे समझ में यह वाद बिटा ठीक है इस तरह का गेम आप आप भी खेल सकते हैं यह एक डेल लाइट एक्जामबर है कि जो पॉजल यह होती है आप इसको यह गेम खेल सकते हैं आप डिबन करता कि आप माइंड में कितनी फास्ट यह कर पाएंगे ठीक है इस पर डिबन करता है समझ में आया है मिटा तो यह आपका अप्लिकेशन है डेली लाइट में आपका अप्लिकेशन तो इसी तरह के क्यलाते हैं किता हैं Competency-based questions काकलाते हैं Competency-based Questions Competency-based questions योग्यत्व अधारित प्रशन इन्हें को घायता हैscreen कि यह जो चीजे सीख रहे हैं उनका आउ में किस तरह से साथ इस्तेमाल कर सकते हैं ठीक हो गया लेत है सभीerweise को mer rằng एक कोशिन और ले रहा हूंगे, अभी समय है, क्लास करीं है, मुन्ना subtracts thrice of a number, subtracts thrice of a number, thrice of a number thrice of a number of notebooks, thrice of a number of notebooks he has from 50, कि उसके पास जितनी भी किताबे हैं, जितनी भी notebooks हैं, उनका तीन गुना करके उसने उसको पचास मेश से घठा दिया, subtracted from 50, okay, he finds the result, he finds the result to be 8, okay, what is the number of notebooks with मुन्ना, what is the number of notebooks with मुन्ना, ठीक है, तो आप बताएं, आप मेंसे कोई बताएं मुझे, कैसे करोगी आप इसको, आप बताओ बिटा, 50-3x, okay, 50-3x है, is equal to 8, is equal to 8, यहाँ x क्या है, आपको बताना पड़ेगा x क्या है, x मालों कि x जो है, number of notebooks, variable को define भी तो करोगे, define the variable also, अच्छा, अब आप इसको solve कर दीजिए, इस equation को, तो minus 3x is equal to 8, अब यह 50 में right hand side में ले गया हूं, यह 50 positive है, right hand side में ले जाओंगा, तो 50 क्या हो जाएगा, negative हो जाएगा, negative हो जाएगा, minus 50, तो यहाँ से आया आपके पास minus 3x is equal to, कितना आ रहा है, minus 42, okay, तो x is equal to minus 42, divided by minus 3, ठीके बच्चों, तो minus से minus से आपका हो गया cancel, 3 से 40 cancel, तो उसके पास कितनी notebooks है, 40 notebooks है, तो मुलना के पास 40, उसे 50 में से आप 46 गटा ही, तो 8 ही आता है न, notebook का 3 गुना मतलब 42 हो गया, और 50 में से 42 गटा ही है, तो आपको 8 ही मिलेगा, ठीक हो गया, clear है मेटा, तो जाएगे question में, आपको जो भी statement question में दिया हो, statement वाले question है, word problems को कहते हैं, तो statement वाले question में आपने कुछ नहीं घवराना है, आप उस statement को कम से कम दू बार पढ़िए, उसके बाद सोचिए कि आपने variable किसको मानना है, तो उसके बाद equation setup करिए और solve कर दीजिए, ठीक हो गया, यही सबसे, बढ़िया तरीका है इस तरह के question करने का की practice करिए, आप regular इस तरह की word problems की practice करिए, ठीक हो गया, अच्छा, अब जैसे मैंने लिखा, मैंने लिखा 17P, 17P minus 10, 17P minus 10, is equal to 24, ठीक है, तो आप क्या करेंगे पहले, सबसे पहले आप क्या करेंगे, इस equation को solve करने के लिए, 10 को right hand side में, minus 10 को not 10, minus 10 है में बिटा है आपके, minus 10 को right hand side में ले जाएंगे, तो plus का 10 हो जाएगा, right hand side में shift किया तो, यहां से आपको मिला 17P is equal to 34, तो यहां से आपको मिल गया, P is equal to 34 divided by 17, 17 को जाए 34, P is equal to, ठीक है, अब मैं आपको एक question,